Hey guys, welcome back to new video. आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे कि अपने फेसबुक के प्रोफाइल में इंस्टाग्राम को कैसे ऐड कर सकते हैं, कैसे लिंक कर सकते हैं, ताकि जब भी कोई मेरे फेसबुक अकाउंट पे जाए, प्रोफाइल को ओपन करे, तो वहां पर मेरा इंस्टाग्राम का जो यूजर नेम होता है वो दिख जाए और जैसे ही उस पर कोई क्लिक करे तो डायरेक्ट वो इंस्टाग्राम के मेरे प्रोफाइल पर चला जाए, जहाँ से वो मुझे जो है बहुत ईजिली फॉलो कर सकता है। आपने देखा होगा कि बहुत सारे के फेसबुक के अकाउंट के जब प्रोफाइल पर जाते हैं तो वहाँ पर उसका इंस्टाग्राम का आईडी लिखा हुआ रहता है प्रोफाइल पर, और जैसे ही उस पर क्लिक करते हैं तो इंस्टाग्राम ओपन हो जाता है और उसका प्रोफाइल ओपन हो जाता है। तो अगर आप भी चाहते हैं ऐसी अपने इंस्टाग्राम आईडी को जो है अपने फेसबुक से लिंक करना, ऐड करना, तो ये वीडियो आपके लिए है। आज के वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं, सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और छोटा सा रिक्वेस्ट है कि फ्यूचर में ऐसी वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करके और चैनल को भी सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। फेसबुक प्रोफाइल पे अगर आप अपने इंस्टाग्राम के आईडी को लिंक करना चाहते हैं, इंस्टाग्राम के आईडी को वहां पे डालना चाहते हैं, ताकि जब भी कोई आपके फेसबुक के प्रोफाइल पे जाए और वहां से आपको जो है इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहे तो वो वहीं से आपके इंस्टाग्राम पर जा सकता है और आपको फॉलो कर सकता है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि फेसबुक के एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल करना पड़ेगा अपने मोबाइल फ़ोन में, क्योंकि ये काम जो है आप फेसबुक के लाइट एप्लीकेशन से नहीं कर सकते हैं। इसलिए बड़े साइज वाला जो एप्लीकेशन आता है, जो कि अभी आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, इसको आप डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए, फिर इसको आप ओपन कीजिए। फेसबुक ऐप को आप जैसे ही ओपन कर लेंगे उसके बाद आप अपने प्रोफाइल को ओपन कर लीजिए। ये रहा मेरा फेसबुक का प्रोफाइल, जैसे कि आप पे आप देख सकते हो। आप इस पे भी मुझे रिक्वेस्ट भेजकर मेरे ऐड हो सकते हो मेरे फ्रेंड लिस्ट में। यहाँ पर अगर आप देखो तो यहाँ पर मेरा कोई भी तरह का इंस्टाग्राम का आईडी यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, तो कोई भी मुझे यहाँ से फॉलो नहीं कर पाता है, यहाँ से मेरे आईडी पे नहीं जा पाता है। तो इसके लिए करना क्या पड़ेगा कि आपको यहाँ पे थ्री डॉट मिल रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिख जाएंगे। पर अगर आप देखो सबसे ऊपर तो लिखा हुआ आपको मिल रहा है एडिट प्रोफाइल, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपके एडिट प्रोफाइल ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको सबसे नीचे स्क्रॉल करके चले जाना है। सबसे नीचे आप जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा लिंक्स का, जैसे कि आप नीचे देख सकते हो यहाँ पे फीचर्स के नीचे आपको जो है लिंक्स का ऑप्शन दिख रहा है और उसके बगल में ऐड का ऑप्शन दिख रहा है। तो आपको क्या करना है कि इस ऐड पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सोशल लिंक्स आ जाएंगे और वेबसाइट आ जाएंगे। तो अगर आप अपने इंस्टाग्राम को ऐड करना चाहते हो तो इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, सबसे पहले यहाँ पे पब्लिक लिखा हुआ है, तो अगर आप सबको दिखाना चाहते हैं, आपने जो भी लिंक ऐड किया है इंस्टाग्राम का या जो भी आपने यूजर नेम डाला है वो सबको दिखाना चाहते हैं तो यहाँ पे पब्लिक कर दीजिएगा। अगर आप अपने सिर्फ फ्रेंड्स को दिखाना चाहते हैं तो फ्रेंड्स पर क्लिक कर दीजिएगा, और अगर आप ओनली मी कीजिएगा तो सिर्फ आपको दिखेगा, बाकी किसी को नहीं दिखेगा। तो मैं यहाँ पे पब्लिक कर देता हूँ ताकि जो भी आए वो उसका जो है उसको जो है मेरा आईडी दिखे। उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे लिखा हुआ है ऐड सोशल लिंक, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो सबसे ऊपर आएगा प्लेटफॉर्म, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आएंगे। तो अगर आपके यूट्यूब चैनल है, ट्विटर अकाउंट है, इंस्टाग्राम है, टिकटॉक है, व्हाट्सएप है, जो भी है उस सबको आप यहीं से ऐड कर सकते हैं। सिर्फ इंस्टाग्राम को ही नहीं, बाकी सब कुछ आप इसमें ऐड कर सकते हैं। लेकिन मैं इंस्टाग्राम का एग्जांपल में मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि सबसे ऊपर देख सकते हो आप इंस्टाग्राम लिखा हुआ है, तो मैं क्या करूँगा कि इंस्टाग्राम पर क्लिक कर दूंगा। उसके बाद इंस्टाग्राम पर क्लिक करने के बाद नीचे यूजर नेम का ऑप्शन दिख रहा है, आपको यहाँ पर अपने इंस्टाग्राम का जो भी यूजर नेम है वो यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो मैं अपने इंस्टाग्राम पे हूँ, तो मेरा यूजर नेम जो है ऊपर दिख रहा है Aadi Singh six nine zero one, यही मेरा यूजर नेम है। तो ऐसे ही आपका जो भी यूजर नेम है वो आपको वहाँ पे टाइप कर देना है। यूजर नेम को आप जैसे ही टाइप कर दीजिएगा तो यहाँ पे आपका इंस्टाग्राम आ जाएगा और ऊपर आपको सेव का ऑप्शन दिख जाएगा, उस पर क्लिक करके आप इसको सेव कर सकते हैं। और अगर अभी भी कोई भी चीज़ इसमें ऐड करना चाहते हैं, जैसे कि ट्विटर हो गया, यूट्यूब हो गया, तो वैसे ही करना है। ऐड सोशल लिंक पर क्लिक करना है, प्लेटफॉर्म पर क्लिक करके आपको प्लेटफॉर्म सेलेक्ट कर लेना है और उसका जो भी यूजर नेम है, जो भी लिंक है, उसको आप यहाँ पे डाल सकते हो, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखो नीचे तो यहाँ पे आपको वेबसाइट का ऑप्शन दिख रहा है। अगर आपके पास कोई वेबसाइट है तो उसको भी यहाँ से पब्लिक पर क्लिक करके ऐड वेबसाइट पर क्लिक करके और अपने वेबसाइट का लिंक डालकर जो है इसे ऐड कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल है। उसके बाद आप जब इंस्टाग्राम को ऐड कर दीजिएगा, उसके बाद आपको यहाँ पे सेव पर क्लिक कर देना है। जैसे इसे सेव पर क्लिक कीजिएगा आपका ये जो है सेव हो जाएगा और आपके प्रोफाइल में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हम आ गए, इस यहाँ से हम चलते हैं बैक। बैक जाने के बाद हम क्या करेंगे कि अपने देख सकते हो यहाँ पे ऑटोमेटिक जो है यहाँ पे रिफ्रेश होकर जो है मेरा इंस्टाग्राम का आईडी आ चुका है। और ऐसे करके जो है अपने इंस्टाग्राम आईडी को यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अब जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा इंस्टाग्राम का आईडी ऐड हो चुका है Aadi Singh six nine zero one. तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा, तो जैसे ही क्लिक करूंगा बस मेरा इंस्टाग्राम का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा और मेरा प्रोफाइल ओपन हो जाएगा। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में या कोई यूजर के मोबाइल फ़ोन में इंस्टाग्राम का ऐप नहीं भी होगा, फिर भी जब उस पर क्लिक करेगा तो उसके क्रोम ब्राउजर में जो है आपका आईडी ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपको वो फॉलो कर पाएगा, अनफॉलो कर पाएगा, मतलब सब कुछ आपको कर पाएगा और वो जो है आपके इंस्टाग्राम पर आईडी पे आ जाएगा। तो जैसे कि आपने देख लिया कि इंस्टाग्राम के आईडी को फेसबुक के प्रोफाइल पर कैसे लगाना है। जब भी आपका कोई प्रोफाइल ओपन करेगा तो आपका यूजर नेम जो है वहां पे दिख जाएगा, चाहे वो फेसबुक के लाइट से ओपन करे या फेसबुक का जो बड़े वाले एप्लीकेशन है उससे ओपन करे या क्रोम ब्राउजर से आपका प्रोफाइल ओपन करे, आपका इंस्टाग्राम का आईडी वहां पर दिखेगा और जैसे ही उस पर क्लिक करेगा तो डायरेक्ट आपके इंस्टाग्राम के प्रोफाइल पर चला जाएगा। अगर किसी भी तरह का कोई भी आपको दिक्कत हो रहा है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर जो है कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताना आप। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।